Welcome students, एक बार फिर से स्वागत है आपके ग्रुप संगम कोचिंग में। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए कक्षा बारह एन सी ई आर टी से प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन। सबसे पहले इसका हम परिचय देंगे, उसके बाद आगे प्रश्नावली पे चलेंगे। तो इससे पहले हम आपको बता दें कि अभी तक आपको जो है बच्चों से शिकायत है कि हम आपको वीडियो नहीं भेज रहे हैं। वीडियोज भेजेंगे, इस समय कुछ ज़्यादा ही बिजी हैं, बोर्ड की कापियाँ जच रही हैं, इस वजह से हम वीडियोज नहीं भेज पाते। जैसे बोर्ड की कापियाँ जच जाएंगी वैसे आपको दोबारा से वीडियो जाना चालू हो जाएंगी। तो स्टूडेंट्स, ये चैप्टर बिल्कुल ही नया है आपके लिए, प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन जो कक्षा बारह में है, इसको इंट्रोड्यूस करना चाहेंगे। प्रतिलोम का मतलब होता है इन्वर्स, इन्वर्स का मतलब जो है होता है बिल्कुल ही उल्टा, ठीक है ना। <clears throat> तो देखेंगे सबसे पहले हम आपको इसमें जो है बताएंगे, इसका इंट्रोड्यूस करेंगे। तो इंट्रोडक्शन में सबसे पहली बात होगी कैसे डिनोट करते हैं इनवर्स को। जैसे देखिए, हम छह त्रिकोणमितीय अनुपात पढ़ चुके हैं, sine, cos, tan, cosec, sec, cot पढ़ चुके हैं पिछली कक्षाओं में। इनका ही इनवर्स ज्ञात करना होता है। जैसे साइन का इनवर्स अगर लिखना हो तो कैसे हम लिखें, साइन का इनवर्स यदि लिखना हो तो कैसे लिखें। ये देखिए, साइन इसके पावर में यदि माइनस वन, इसको माइनस वन हम बोलते नहीं हैं, लेकिन इसके पावर में इस माइनस वन टाइप का हो तो इसे हम साइन इनवर्स एक्स कहते हैं, इसको डिनोट किया जाता है। ये परिभाषित कैसे होता है इसको भी हम आपको बताएंगे, यहीं पे बता देते हैं कैसे परिभाषित होता है। अगर इसके बराबर में यहाँ पर कोई चीज़ दिया हो, जैसे मान लीजिए वाई दिया हो, ठीक है स्टूडेंट, यहाँ पे जरा सा ध्यान देंगे आप, sine inverse x is equal to y, इस साइन इनवर्स को इधर से इधर भेजा जा सकता है, इक्वल टू के इधर, सिर्फ साइन इनवर्स को, एक्स को नहीं, ठीक है। तो इसको कैसे, एक्स यहाँ बचेगा, साइन इनवर्स इधर जाएगा तो ये इनवर्स समाप्त हो जाएगा, सिर्फ और सिर्फ साइन उतर जाएगा, वाई, ये वाई उतर जाएगा। अब ये साइन का कोण कहा जाएगा, साइन का एंगल कहा जाएगा। हाँ, आ, यहाँ पे कुछ बच्चे सोच रहे होंगे कि ऐसे भी तो हम लिख सकते हैं, वाई को पहले लिख दें और साइन को बाद में, गलत, ये गलत होगा, ठीक है ना, ये इक्वल नहीं होगा, क्योंकि वाई जो होता है ये कोण है और ये कोण जो है हमेशा त्रिकोणमितीय अनुपात के सामने होना चाहिए, ठीक है, ये होता है। दूसरी चीज़, अगर ऐसी कंडीशन हो tan inverse tan pi by four, ऐसी हो, इनवर्स और बिना इनवर्स वाला चीज़ एक दूसरे से समाप्त हो जाता है लड़के, ठीक है, इनवर्स और बिना इनवर्स वाला चीज़ एक दूसरे से समाप्त हो जाता है, अर्थात इसको हम लिख सकते हैं सिर्फ पाई बाई फोर। आई बात समझ में? अगर मान लीजिए आपको दिया हो sine inverse cosec two by under root three, तो हमने आपको बताया कि टेन से टेन तो समाप्त हो जाएगा, टेन इनवर्स है तो, लेकिन यहाँ पर साइन इनवर्स है, यहाँ पर क्या है, कोसेक है, तो घबराएंगे नहीं, आप पिछली कक्षाओं में पढ़े हैं, कोसेक को हम साइन में लिख सकते हैं इस तरह से, नीचे की चीज़ को ऊपर और ऊपर की चीज़ को नीचे, इस प्रकार से। अब साइन साइन हो गया, अब ये दोनों क्या हो जाएंगे, कैंसिल हो जाएंगे, तो इसको हम कह लेंगे अंडर रूट में थ्री बाई टू, क्योंकि साइन से साइन क्या हो गया, कैंसिल हो गया। यहाँ समझने के लिए आपको बता दे रहे हैं, ये पहली चीज़ हमने बताई, ये हमने दूसरी चीज़ आपको बताई, और ये हमने तीसरी चीज़ आपको बताई।
चौथी चीज़ बेहद इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर के लिए, इस चैप्टर के सवालों को लगाने के लिए, इसको आप ध्यान से देखेंगे। <clears throat> तो सबसे पहले हम बता दें, आ, हाँ देखिए चार अनुपात साइन, इसके बाद होगा साइन का कास को छोड़ेंगे, कास के बाद टेन, कोसेक, सेक को छोड़ेंगे, काट। तीन बातें ध्यान रखिए। पहली बात, और इसके बाद होता है आपका कॉस और सेक बचा। पहली बात तो ये कि अगर ये चार अनुपात चाहे छह अनुपात हैं, ठीक है, इनमें माइनस का साइन ना लगाओ, माइनस का चिन्ह ना लगाओ, ठीक है, तब जो है सिर्फ त्रिकोणमितीय मानों का उपयोग किया जाएगा। साइन तीस अंश का, कास तीस अंश, साठ अंश, नब्बे अंश तक मान याद रखें आप, ठीक है। नब्बे अंश से ऊपर हम नहीं रिकमेंड करेंगे, अगर कर लेते हैं तो और अच्छा है। तो सिर्फ नब्बे तक याद रखेंगे तो पूरे सवालों को लगा सकते हैं एनसीईआरटी के, ठीक है। तो आपको बता दूं मैं कि ये सभी मान याद रखें। तो साइन से लेकर के काट तक यदि माइनस लगा हो तो वो माइनस आगे चला आता है, याद रखिएगा इस पॉइंट को, वो माइनस आगे चला आता है। ये ट्रिक्स बता रहा हूँ मैं, ठीक है ना, ये ट्रिक्स है, कोई रूल नहीं है, ठीक है। हो सकता है और कहीं ना बताया जाए इसको, क्योंकि हम अपने अपने दिमाग से बताते हैं इस चीज़ को। तो ये माइनस जो होता है आगे चलाता है, ज़्यादा समझ में तब आएगा जब पूरी वीडियो को आप देख लेंगे। तो इसलिए हम रिक्वेस्ट करेंगे आपसे कि पूरी वीडियो को देखें, तब समझ में आएगा कि हम कहना क्या चाहते हैं, ठीक। दूसरा पॉइंट ये होगा कि यदि माइनस आ जाता है, प्लस आए तब तो, सॉरी मैंने बताया, हाँ फिर से बता देता हूँ, प्लस अगर रहेगा तो वैसे सिर्फ त्रिकोणमिति के मान को लिख दिया जाएगा, ठीक है। और यदि माइनस आता है तो माइनस में दो तरह की कंडीशन बनती हैं। पहली कंडीशन होगी ये चार चीज़ें हों, साइन टेन कोसेक काट, ठीक है ना, ये चार चीज़ें हों, इनके कोण में, इनवर्स के कोण में अगर माइनस लगा हो तो वो माइनस आगे चला आता है। सब कुछ एग्जाम्पल्स में आपको हम बताएंगे। वो माइनस कहाँ चलाता है, आगे चलाता है। और यदि कॉस और सेक के इनवर्स के कोण के आगे माइनस लगा हो तो वहाँ पर 180 में से उस कोण को घटा देते हैं। एग्जाम्पल के लिए इस पर एग्जाम्पल हम बता रहे हैं आपको। जैसे मान लीजिए आपको दिया साइन इनवर्स माइनस में वन बाई टू, ओके, तो हम इसको कह सकते हैं साइन इनवर्स, ये देखिए माइनस यहाँ पे, तो माइनस को दो सेकंड के लिए भूल जाएंगे, सिर्फ वन बाई टू को देखेंगे। तो वन बाई टू को देखेंगे तो साइन में, यहाँ पे साइन इनवर्स है तो साइन में कितने अंश का मान है, थर्टी डिग्री का, तो इसको हम लिख सकते हैं साइन थर्टी, लेकिन ये माइनस लगा है तो आपको हमने यही बताया कि अगर ये साइन है, यहाँ पे sine tan cosec sec cot cosec cot, इन चारों में से कोई एक है तो वो जब माइनस लगा रहेगा तो वो माइनस आ जाएगा आगे, कोण के आगे।
अब आपको हमने बताया कि साइन इनवर्स है और ये साइन है तो ये साइन साइन क्या हो जाएँगे, कैंसिल, तो माइनस थर्टी, या इसको हम बोल सकते हैं माइनस पाई बाई सिक्स। तो इसको हम क्या बोल सकते हैं, पाई बाई सिक्स। ये कहाँ से आता है, यहाँ पर एक बार और आपको बता दूँ, पीछे आपको बताया जा चुका है, पाई बाई एक सौ अस्सी से गुणा करते हैं। किसी भी कोण में पाई में बदलना हो तो <clears throat> पाई बाई एक सौ अस्सी से गुणा किया जाता है। जीरो से जीरो कैंसिल, तीन छक्का अठारह, पाई बाई सिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो याद रखिए इस बात को। हाँ, अब आपके माइंड में चल रहा होगा ये बात कि, कि अगर माइनस ना रहे तो क्या होगा, हालांकि इस चीज़ को पहले बता देना चाहिए। तो माइनस ना रहे तब क्या होगा, ध्यान से देखेंगे। तो माइनस ना रहे, जैसे मान लीजिए टेन दे दिया और यहाँ पर दे दिया टेन, सिर्फ टेन इनवर्स वन दे दिया, ठीक है। तो टेन इनवर्स वन दे दिया तो इसमें ज़्यादा परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। वन को वन टेन में कितने अंश का मान होता है, तो टेन में ये होता है फोर्टी फाइव डिग्री का। इसमें माइनस वाइनस है नहीं तो कंफ्यूज होने की आवश्यकता नहीं है। टेन से टेन समाप्त हो जाएगा तो आपको बचेगा फोर्टी फाइव डिग्री, और फोर्टी फाइव डिग्री को हम पाई बाई फोर कहते हैं इस रूल के अनुसार। ये जो अभी अभी पाई बाई एक सौ अस्सी से गुणा करेंगे तो इतना आ जाएगा, ठीक है। हाँ, तीसरी चीज़ हमने आपको बताया कि कॉस और सेक रहेगा तो एक सौ अस्सी में से घट जाएगा। इसका यूज कैसे होगा ये भी देख लें। जैसे मान लीजिए कॉस में दे दिया आपको अंडर रूट में, कॉस इनवर्स में under root three by two, sorry यहाँ पे माइनस भी दे <clears throat> minus दे दे, तो कॉस इनवर्स तो रहने देंगे, यहाँ पर कॉस में ही हम मान भी ढूंढेंगे। कॉस में ये कितने अंश का मान है, माइनस को दो सेकंड के लिए भूल जाइए, कॉस में ये कितने अंश का मान है, तीस अंश का मान है, ठीक है। लेकिन स्टूडेंट्स बता दूं कि मैंने बताया कि कास और सेक में यदि माइनस लगा हो तो उसको 180 में से घटाते हैं उसके कोण को, इस कोण को 180 में से हम क्या कर देंगे, घटा देंगे। बात आई समझ में? यही हम आपको समझाना चाहते हैं कि कास और सेक आए तो जो कोण आएगा उसको 180 में से हम क्या कर देंगे, घटा देंगे। ये ट्रिक जो है त्रिकोणमिति, सॉरी एनसीईआरटी में यूनिवर्सल फंक्शन में जितना भी सवाल दिया है उन सभी के लिए अप्लाई हो सकता है। ये सिर्फ ट्रिक है, ये कोई रूल नहीं है आपके लिए, लेकिन ट्रिक है और ये ट्रिक पूरी परीक्षा में काम आएगा, पूरी परीक्षा में कोई काट नहीं सकता इसको, ठीक है। अब यहाँ पे कास से कास क्या हो जाएगा, समाप्त हो सकता है। ये 180 में से 30 हमने घटाया तो 150 आया, तो 150 आ गया। और इसको जो है पाई में अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो पाई बाई वन एट्टी से गुणा कर देंगे तो तीन पाँच छः पंद्रह, तीन छः के अठारह, फाइव पाई बाई सिक्स हो जाएगा। तो इस वीडियो को दोबारा जरूर देखें। अब हम चलते हैं प्रश्नावली पे। तो हम प्रश्नावली पे अगर चलते हैं तो इसमें हम पहला क्वेश्चन देख रहे हैं, दे रखा है साइन इनवर्स माइनस में वन बाई टू, इसको हम कह सकते हैं साइन इनवर्स, देखिए माइनस दिया है तो <clears throat> आपको बताया कि साइन से लेकर के ये यहाँ पे चार चीज़ें बताता है, साइन टेन कोसेक काट, ठीक है। इन चार चीज़ों में माइनस सिर्फ आगे चलाएगा, कोण के आगे। तो हम साइन में कितने अंश का मान है, तीस अंश का, लेकिन माइनस लगा है इसलिए हमको माइनस लगाना पड़ेगा, माइनस आगे चलाएगा, ठीक है ना। अब साइन से साइन कैंसिल हो गया तो माइनस बचा तीस बचा, और तीस को हम क्या बोलते हैं, पाई बाई सिक्स, ये आंसर होगा, ठीक है ना, पहले का आंसर। दूसरा देखिए कॉस इनवर्स दे दिया लेकिन माइनस माइनस नहीं दिया है, तो सिर्फ कास में ढूंढिए मान, कास में कितने अंश का ये मान है। कॉस इनवर्स को रहने दीजिए, ये कास में है थर्टी डिग्री का, अब ये कॉस से कॉस कैंसिल यानी कि थर्टी डिग्री, ओके, और थर्टी डिग्री को हम सिर्फ बोल सकते हैं पाई बाई सिक्स, ये हुआ आपका आंसर। थ्री नंबर अगर देखा जाए तो लिखा हुआ है कोसिक इनवर्स टू शायद लिखा हुआ है, तो कोसिक इनवर्स टू, तो इसमें भी माइनस नहीं है, तो हम कोसिक इनवर्स रहने दें और हम मान को देखेंगे कि कोसिक में ये कितने अंश का मान है, तो कोसिक में हमारे हिसाब से ये थर्टी का मान है, ठीक है, तो कोसिक से कोसिक कैंसिल होगा यानी कि सिर्फ और सिर्फ thirty degree. Four number question यहाँ पर देखेंगे, फोर नंबर क्वेश्चन है tan inverse minus under root three, tan inverse minus under root में थ्री, <clears throat> इसमें माइनस दे रखा है यहाँ पे टेन इनवर्स है, तो टेन इनवर्स तो रहने ही दे, यहाँ पर टेन में मान ढूंढेंगे ढूंढेंगे टेन साठ अंश का मान है, कितने का है, साठ अंश का, लेकिन माइनस लगने की वजह से देखिए चार अनुपात यहाँ पे साइन टेन कोसेक का, ठीक है ना, तो ये टेन है उसी में से टेन से टेन कैंसिल हो जाएगा तो माइनस में सिक्सटी बचेगा और इसको हम बोल सकते हैं माइनस में pi by three, pi by one eighty से गुणा हो रहा है, ध्यान रखेंगे। <clears throat> पांचवें सवाल को देखें हम अगर, तो इसमें लिख रखा है कास इनवर्स माइनस में वन बाई टू। देखिए स्टूडेंट्स कास इनवर्स आ गया, ठीक है ना, तो जरा ध्यान से कास इनवर्स, यहाँ पे हम कास लिख लेते हैं, कास में कितने अंश का मान है ये, तो साठ अंश का मान है, कितने अंश का है, साठ अंश का मान है। लेकिन कास में यहाँ पर देखिए दो अनुपातों में बताया गया था कि एक सौ अस्सी में से घटाएंगे, ठीक है ना, तो एक सौ अस्सी में से किसको घटाएंगे, इसी कोण को घटाएंगे जो आ रखा है ये वाला, ठीक है ना, यहाँ पे माइनस है, थोड़ा सा कम जगह होने के कारण नहीं दिखाई दे रहा है, तो आप ध्यान रखेंगे। तो कास से कास तो खत्म हो जाएगा, कास इनवर्स कास लग गया तो खत्म, एक सौ अस्सी में से साठ घटेगा तो वन ट्वेंटी आ जाएगा, ठीक है। वन ट्वेंटी को अगर पाई में अगर आप चेंज करना चाहें तो जीरो से जीरो कैंसिल और छः दूना के बारह, छः तिली अट्ठारह, टू पाई बाई थ्री। छठा क्वेश्चन लिख रखा है टेन इनवर्स माइनस वन। तो स्टूडेंट्स थोड़ा जगह हमारे पास कम है इसलिए आप ध्यान से देखेंगे, हो सकता है कुछ क्वेश्चंस कम भी लग पाए। तो टेन इनवर्स माइनस वन के नाते टेन कितने अंश का मान होगा ये, पैंतालीस का होता है, ठीक है ना, ये होता है फोर्टी फाइव का मान, लेकिन ये माइनस लगा है और उन चारों में से एक है इसलिए यहाँ पर माइनस लगाना होगा, और टेन से टेन कैंसिल हो जाएगा माइनस फोर्टी फाइव, और इसको हम कर सकते हैं माइनस में pi by four. Seven number sec inverse two by under root three, ये तो प्लस में है, कोई दिक्कत नहीं है, माइनस वाइनस का झंझट इसमें नहीं है। तो सेक इनवर्स, सेक में कितने अंश का मान है, सेक में ये कितने अंश का मान है, तो हमारे हिसाब से थर्टी डिग्री का मान है। तो सेक, सेक से सेक कैंसिल हो जाएगा तो थर्टी बचेगा और थर्टी को हम पाई बाई सिक्स बोल सकते हैं। एट नंबर, एट नंबर में लिख रखा है कॉट इनवर्स अंडर रूट में three, cot inverse under root में थ्री। तो कॉट में ये कितने अंश का मान है, कॉट में ये थर्टी डिग्री का मान है, तो कॉट से कॉट कैंसिल, तो ये हो जाएगा थर्टी आंसर या pi by six. Nine number को अगर देखें तो लिख रखा है cos inverse minus one by under root two, cos inverse minus one by under root में टू। तो कास है, ध्यान रखेंगे कॉस इनवर्स, यहाँ पर थोड़ा सा स्पेस देंगे, कॉस लिखेंगे, बड़ा ब्रैकेट बनाए यहाँ पे, ये छोटा ब्रैकेट नहीं है यहाँ पे। कॉस में ये कितने अंश का मान है, फोर्टी फाइव का मान है, और माइनस लगने की वजह से यहाँ पर एक सौ अस्सी माइनस लिखना होगा, तो ये हो जाएगा एक सौ पैंतीस। यहाँ पे, यहाँ पे थोड़ा सा जगह में हम आपको बता रहे हैं, थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे। ये कास से कास को हम खत्म कर दे रहे हैं, एक सौ अस्सी में से पैंतीस घटेगा तो वन थर्टी फाइव हो जाएगा। इसको आप पाई में चेंज कर लें, ठीक है स्टूडेंट। तो आशा करते हैं कि आप समझ गए होंगे इन सब वीडियोज़ को, इन सब क्वेश्चंस को। हम ज़्यादा समय न होने के कारण और ज़्यादा जगह न होने के कारण कम समय में और कम जगह में हमने बताया, आपको समझने से मतलब है, तो आप समझ चुके होंगे। और हम आपसे ये रिक्वेस्ट करेंगे कि इन वीडियोज़ को लाइक्स, शेयर्स और सब्सक्राइब, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते रहें ताकि आप अधिक से अधिक हमारी वीडियोज़ को देख सकें, नई नई वीडियोज़ आप तक पहुंच सके और हो सके आवश्यक पड़े तो कमेंट भी अवश्य करें। धन्यवाद।